हालो फिल्स वेलकम टू पर्चम क्लासेज मैं हूँ आपका साइन्स एज़ुकर दीपक्षर्मा और आज हम बात कर रहे हैं बाइलोजी की बाइलोजी की सुरुवात कर चुके हैं वाइटी पर आज हमारा पहला टॉपिक सेल टॉपिक को डिसकस करेंगे मैं आपको बता बहुत सारी एक्जाम सब बिल्कुल लाइनप है एक्जाम से रेल्पे के एक्जाम से तो साइंस बहुत इंपॉर्टेंट रोल करता है वहाँ पर बाइलोजी और फिजिक्स तो फिजिक्स और केमिस्ट्री मैंने कवर करवा दी है सातमी अब शुरुवात कर रहे हैं आपके और रेगुलर सारी सेशन को फोलो करिए ठीक है शुरुवात करते हैं आज की सबसे पहरे एक जनरल साइंस का मेरे ससी का कोर्स है टार्गेट 2024 सारे एक्जाम को कवर करता है फिजिक्स केमेस्ट्री बाइलोजी की डिटेल टॉपिक वाइस वीडियोज है मैंने एड करना सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब करते हैं और अगर आपको कोई डाउट है तो आप हमें में मेल कर सकते हैं साथ महीं पर्चमक्लासेज डॉट इन पर जाकर आप हमारे वाइटी की जो यूटूब की क्लासेज हैं उनको भी पर्चेज कर सकते हैं जो कि आज ऐसे सैल टॉपिक है इस स्वैल टॉपिक जो माली ये फोर टू फाइव क्लासेज में पूरा होने वाला है वो सिंगल आपको मिल जाएगे वहाँ पर तो चलिए सुरुवात करते हैं सैल कि यह वर्ड आपको देखिए सुरुवात में बता देता हूं कि यह सुरू हो रहा है तो आपको लगीगा कि यह कुछ कुछ चीज़ी तो सर हमें अल्ड़ी पता है लेकिन अब जब सुरुवात करें तो सारी चीज़े ही क्लियर करने पड़ेगी उसी के तरह से हैं बिल्कुल बेसिक लेवल से लिया है और आप उस लेवल तक लिजाओ जहां तक आपको जरूरत हैं सेल टॉपिक की बात करते हैं सेल क्या है देखिए इस यूणिवर्स में आपने बहुत सारी और्गेनिसम देखें जितने भी लिविंग और्गेनिसम ना जिनको हिंदी करते हैं तो सेल क्या है सेल किसी भी लिविंग और्गनिज्म जो भी है वो किसे मिलकर बने होते हैं वो सेल से मिलकर बने होते हैं और वो माइक्रोस्कॉपिक यूनिट है अब सेेर एक्सुन में कहा है च्छोम एक्षोमौ का कोई बी और स्टुराइने और वह दर फो इनको स्ट्क्शन ले ने होता है तो जो फॉंक्षनल यूनित है वह कै यह बहुत इंप्रटेंट लाइन है बहुत बारी से श बनता भी है कि किसी भी living organism की structural और functional unit क्या है cell है structural यह नहीं माल एक humans है हमारा तो structure बना हो किसे मिलकर बना है cell से मिलकर बना है ठीक है और जो हमारे function हो रहे है body में वो क्या है वो हमारी functions को रहा है cell कर रहा है आपको पता होना चाहिए कि हमारा जो भी living organism में किसे मिलकर बनाता है cell से मिलकर बनाते है लेकि humans में क्या होता है cell के बाद बहुत सारे cells मिलकर क्या बनाते है टीशू से बहुत सारे tissues मिलकर क्या बनाते है organ बनाते है ठीक है जैसे अब हमारे body में बहुत सारे organs है organ से क्या बनता है organ system मनता है जैसे digestion system respiratory system और ऐसे हमारी human body का निर्मान होता है कुछ ऐसा ही होता है तो cell ही इसकी basic unit है structural unit है functional unit है आपको हाना अब हम जब study करते हैं जब हम branches की बात करते हैं तो हम cell की जो study है उसका structure कैसे बना है उसका composition कैसे बना है इन सारी चीजों की study हम किस में करते हैं cytology यह जो word है cytology कुछ ऐसे कह सकते है study of cell क्या होता है cytology होता है अब यह cell की बात तो आ गए लेकिस सबसे पहले cell की history में जाते है कि cell की बात कहां से हुई यह चर्चा सुरू कहां से होती है तो एक साइंट है रोबर्ट हुक रोबर्ट हुक ने एक कॉर्प प्लांट जो है वहां उन्होंने एक microscope जो उन्होंने खुद में develop किया था उस microscope की help से देखा कि उन कॉर्प जो tissues हैं उनमें कुछ functions उनको दिखा कुछ structure हमें उनको दिखा और यह structure कैसा था एक बहुत small room जैसा था चोटी-चोटी small rooms उसके अंदर है तो उन्हों सबसे पहले रोबर्ट टुक ने सेल के बारे में बात की लेकिन जो सेल रोबर्ट टुक ने बात की थी वो 1665 में की थी और वो cells dead cells क्यासी थी dead cells म्रत कोशी काएं थी dead cells में जो उन्होंने एक structure देखा और वो structure कैसा था honey bee हाना जो मदू मक्की का चो 36 जैसा होता ना उसमें बहुत सारी structure कुछ ऐसा समझेए मा लीजे कुछ ऐसा होगा जिसमें ऐसे चोटे-चोटे boxes बने थे ऐसे ऐसा उन्होंने देखा और फिर उन्होंने उसको क्या बोला उन्होंने इसको बोला एक्चुल में cell वर्ड कैसे आया होता समझे एक ग्रिक वर्ड है cellula उससे आया एक्चुल में आपने पता हो तो foreign countries में European countries में क्या होता था जहां पर केदियों को जिस रूम में रखा जाता था उसको cell बोलते थे क्या बोलते थे जिस रूम में केदियों को रखा जाता था उसको cell बोलते थे उसी इसे निकल कर आया है जिसका cellular और इसका real मतलब क्या होता है small room तो ऐसा लग रहा है चाशी चोटी- unit क्या है उसको हम किसमे study करते हैं और ये word कहां से divert हुआ है cell कुछ इस तरह की हमें दिखती है लेकिन ये cell अभी आपको साइद नहीं समझ में आ है लेकिन धीरे धीरे आपको समझ में आने लगेगी हम बात करते रहेंगे कि cell जो है वो कैसे function करती है इनिमल सेल्स कैसी होती है वोती है उन सेल्स इन करके डिसकस करें अब बात करते है कि इन सेल्सकी बात तो हो गई और सबसे पहले इसाओ गिसम यह भी बंता है कि हूडकाता है लेकिन यह सैल अभी तक फर्स्ट क्यिशिं से है कि जो living cells है क्या है जो living cells है सबसे पहले किस ने discovered की तो first living cell was discovered by Antinoluban Hawk A.V. Luban Hawk ने इनके बारे में बात की A.V. Luban Hawk ने first living cell की बात की तो तीन क्योश्वन से आं मत दें अगर simply क्योश्वन आता है कि who discovered cell Robert Hawk और होता है dead cells की discovery किस ने की और रॉबर ठोग को बोले living cells की discovery किस ने की तो A.V. Luban Hawk एक वर और निकल आता है protoplasm प्रोटोप्लास्म जो था यह जो टर्म थी यह किस ने दी पुरकेंजे ने दी किसे दी टर्म प्रोटोप्लास्म पार कोइंड बाई पुरकेंजे एटीन थर्टीनाइं एटीन थर्टीनाइं ध्यान रखना cell के कुछ basic questions में यह भी पूछ लेते हैं तो ध्यान रखना और तो protoplasm जो word है यह दिया था पुरकेंजे ने और इसको ανα can't tell se customer कि इसनी किया था प्रोटोप्लास्म कुर्ड वै Fix रूर्जिन ने किया था और इसको जो नाम दिया था वो क्या था सरकोड के हमें दो चीजी समझ में और finger in open आठीव कि बात कर रहे हैं एक हम बात कर रहे हैं प्रोट गलो तो लो इधर मैं आपको थोड़ा सा समझाता हूं, यह है cell, cell में यह है, यह cell की है, cell wall, cell membranes, और अंदर है cell के organ, ठीक है? एक जो बीच में आप जो देख रहा है, ब्राउन कलर वाला पार्ट, यह वाला पार्ट, यह क्या है? यह है nucleus, क्या है? nucleus, हिंदी में बोलते हैं, केंद्र और यह जो बाहर वाली रहा है, यह है cell की membranes, ठीक है? यह छोटी-छोटी जो और organs है, वो है cell के organ, ठीक है? और यह जो आपको बीच में, जो बीच में पार्ट दिख रहा है, खाली, इसमें fluid है, एक jelly जैसा fluid, इसको cell fluid बोलते हैं, ठीक है? तो यहाँ चार चीज़ा हम देख है, एक तो cell membranes, एक nucleus, cell organal और cell का जो fluid जो पूरे cell में फैला हुआ है, इन cell membranes, cell organ और cell, जो cell fluid है, उसको कहते है, cytoplasm, क्या बोलते हैं? cytoplasm, बहुत अच्छे से धान रखना है, cytoplasm, और यह बोलते हैं, nucleus, cytoplasm और nucleus मिलकर क्या बनाते हैं? protoplasm बनाते हैं, cytoplasm प्लस nucleus, यह क्या है? यह है protoplasm, अब protoplasm यह word है, लेकिन actual में protoplasm कौन-कौन से chemical से मिलकर बना होता है, जैसे सबसे major part है water, बहुत सारे ions, salt, यह मैं कहाँ दूसरे chemical molecules, कैसे organic molecules, जैसे protein, carbohydrates, fat, nucleic acids, vitamins, इन सबका complete combination क्या है? वो है आपका protoplasm, तो complete protoplasm के आप में बारे में बता लगया, protoplasm कैसे ने discover क्या था और इसमें होता क्या है, इसका composition कैसे है? अब cell की बात होने लगी, cell की discovery हो चुकि इसी लोगों के बारे में एक थोड़ समझ में आने लगया था कि कोई भी organism है, हम सब क्या है? और कहीं ने कहीं जब cell dead हो जाती है, तभी तो humans की मोत होती है, किसी भी जीव की मृतिव क्या मतलब क्या है? human cell का dead हो जाना, तो ऐसे समझ दी, जो कुछ है ना हम सब कुछ, वो सब cell है, ठीक है? अब cell के बारे में, जब बात होने लगी, तो cell की discovery हुई, और cell के बारे में और research होने लगे, तो एक चीज समझ मायन लगी, कि भाई, बहुत सारे scientist को मिल गया, ये वाली चीज़ा हो, तो उस पर research होने लगे, तो cell की theory निकल कर आए, कि हम cell बोले किसको, किसको हम cell कहें, तो द scientist थे, Sliden and Swan, उन्होंने cell theory थी, कौनसी theory थी, cell की theory, तो cell theory, who given cell theory, Sliden and Swan, कि दो scientist से, बाद में इन्होंने जो थी थी, उसको एक scientist से, Rudolph Virtue, उन्होंने इसको explain किया, इनकी एक line है, Rudolph Virtue, क्या आपे सुनी हो कभी, Omini Cellula E Cellula, क्या था हो, Omini Cellula E Cellula, Omini Cellula E Cellula, इसका मतलब कहीं कहीं, बतों क्या है, कि जितनी भी cells है, वो कहां से बनती है, All cells rise from pre-existing cells, पूर की जो pre-existing cells से ही, new cells का निर्वान होता है, इन्होंने cell theory, जो Rudolph Virtue ने दी, उन्होंने कहा कि, All plant and animals are composed of cells, उन्होंने कहा कि, जितनी भी plants और animals आना, वो किस से मिलकर बने होते हैं, cell से मिलकर बने होते हैं, और cell ही unit of life है, जीवन की जो unit है, life की जो unit है, वो क्या है, cell है, और cells rise from pre-existing cells, और cell का निर्वान कहां से होता है, प्री-existing cells से ही होता है, अब देखो, जब बात हुई तो कुछ cell की theory, जो cell की theory को follow करते थे, उनको cell बोला गया, जो cell की theory को follow नहीं करते, उनको cell से अलग कर दिया है, जैसे, जैसे virus, वाइरस एक तरस से cell theory को follow नहीं करते, प्रियोन, ये भी cell theory को follow नहीं करते, जबकि बैक्टिरिया में तो जान भी होती है, अभी virus आये था, coronavirus, वाइरस तो सच जिन्दा होते हैं, फिर उनको हम लोग cell की category में क्यों count नहीं करते हैं, देखो, आपने एक बात सुनी होगी, वाइरस एक्चुल में कब active होते हैं, जब वो अपनी favorable condition में आ जाते हैं, उनको अगर favorable condition आगी, तो बिल्कुल ऐसे बात करेंगे, जैसे वो living है, और जब वो favorable conditions में नहीं होते, तो dead कितरे हैं, तो complete hollow नहीं करते हैं, तो इनको अलग रखा गया, प्रियोन भी कुछ ऐसा ही है, जो cell theory को hollow नहीं करते हैं, प्रियोन कब पढ़ते हैं, जब हम plant disease की बात क करते हैं, देखो, ये दो scientist थे, Sliden and Swan, ये दो scientist थे, ये थे Rudolph विर्चो, ठीक है, और ये तो आप जानते ही है, Robert Hooke, बहुत famous, ये कहते हैं, biology में cell से ही सपु सुरू होता है, तो ये बहुत बड़े scientist है, ठीक है, Robert Hooke, और Sliden and Swan ये इन्होंने cell theory थी, लेकिन पूरा clear नहीं कर भा ये cellular, हमने plant की discovery के साथ साथ cell theory को पढ़ा, अब हम पढ़ रहे हैं कि cell के type क्या है, cell के type को हम two types से discuss करेंगे, on the basis of number of cells के basis पे discuss करेंगे, और दूसरा हम करेंगे, उनकी type of organization में, कि उनका composition कैसे है, उनका, और उनका number of cells के basis पे हम लोग cell को divide कर, दो वर्ड आपके सामने लिखे ह unicellular organism और multicellular organism, यानि unicellular और multicellular, unicellular और multicellular का difference कैसे है, these are organism which made up of single cell only, यानि जो भी organism है, अगर वो उसका formation, हाना, वो अगर single cell से मिलकर बना है, तो हो क्या है, unicellular, uni, हाना, एक, uni यानि, one, cellular यानि cell, जो एक cell से मिलकर बना है, multicellular यानि, जो एक से ज़्यादा cell से मिलकर बना है, अब इसके examples क्या होते हैं, इसमें जैसे unicellular का example है, amoeba, और multicellular तो बहुत सार है, हम सारे क्या हैं, सब multicellular है, plant और animals क्या है, multicellular है, एक चीज और इसमें समझते हैं, पता है आपको, एक single cell है न, single cell, जो microscopic cell है, जिसको हम neck eye से देख भी नहीं पाएंगे, उसमें वो single cell भी पूरी है, को हमारी body में पता न, करोड़ों cells है, क्योंकि बहुत सारी cells है, फिर tissues है, उनसे organs बने है, organ system बना है, फिर हमारी body, लेकिन एक single cell भी किसी का जीवन हो सकती है, हम इसको यह कह सकते हैं, कि एक cell, single cell, में digestion भी हो सकता है, respiration भी हो सकता है, वो सारे functions ए एक cell में हो सकता है, याँ एक cell भी एक life हो सकती है, आप ऐसा समझे, इसका example है, amoeba, ठीक है, और multi cellular में क्यों होते हैं, बहुत सारी cells मिलका function करती है, कुछ cells digestion का का काम करती है, कुछ respiration का का काम करती है, ठीक है, इस तरह से body की different functions को different cells करती है, या उन cells के बहुत सारी cells मिलका tissue क करते हैं यह वो सारी सेल्स मिलकर organs बनाती है तो हर अपना-पना function करता है लेकिंश है जो बेसिक function है वह तो similar होता है तो multi cellular और unicellular इनके एकजामपल आपको पता लग गया देखो यह single cell है और यहां सेल्स है बहुत सारी सेल्स मिलकर tissue मनाती है tissues organ system है और फिर हमारी body ऐसे formation होता है अब दूसरा example, prokaryotic और eukaryotic, हम लोग on the basis of type of organization cell are two types आपर इन जनुआ होगा, prokaryotic cells और eukaryotic cells pro और eukaryotic में क्या है? देखो एक word से ही सब कुछ clear होता है karyotic का मतलब होता है nucleus, karyotic का मतलब क्या होता है? Nucleus होता है karyotic का मतलब होता है nucleus ठीक है? और pro pro यानि पहले वो cells जिन में जो nucleus के बनने से पहले थी यानि उनमे nucleus नहीं होता था, pro यानि first पहले और karyotic के अनि nucleus cell यानि cell, वो cells जो nucleus के बनने से पहले थी, यानि उन cells में nucleus नहीं होता था, हाना ये pro karyotic का मतलब होता है? क्या? primitive time की जब बिलकु स्रष्टि का निर्मान हुआ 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 है इस ब्रमान का, इस universe का निर्मान हुआ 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 ये उतनी डवलप नहीं होंगी pro karyotic, एक दिम सिंपल जिनमें कुछ भी नहीं होगा हाँ भी कह सकते हैं, बिलकुल primitive जिनको कहते हैं, जिनको प्राचीन जिनको कहते हैं, बहुत प्रिमिटिव जो बहुत सालों पहले, जो unfavorable conditions में भी रह रही थी, बहुत लाखो करोड़ो degree Celsius temperature में भी अपना जीवन सर्वाइव कर रही थी, वो cells यानि उनमें nucleus नहीं होता था pro karyotic यानि nucleus से पहले eukaryotic, you यानि true you का मतलब क्या होता है, true और nucleus, karyotic यानि nucleus जिनमें सच्च में nucleus होता है true nucleus होता है वास्तित में nucleus होता है, वो है eukaryotic, तो देखो इसमें कहीं भी nucleus नहीं है कहीं भी, लेकिन इसमें देखो इसमें nucleus है, एक चीज और थोड़ा सा बता देता हूँ actual में nucleus में मैं ऐसे मैं आपको आगे detail में पढ़ाने वाला हूँ, बढ़ nucleus में बता है क्या होता है, nucleus में होता है genetic material, क्या होता है genetic material अब genetic material ली तो आगे जाता है forward होता है, हाणा तो यहाँ genetic material होता है nucleus के अंदर, अब इसमें nucleus नहीं है इसका मतब देखो, genetic material देखो इस cell के अंदर बाहर बिखरा हुआ है जबकि nucleus में जो इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं नुक्लियोइड और इसको बोलते हैं नुक्लियूइड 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 और इसको बोलते हैं नुक्लि थी खहें तो prokeratic और heucaratic these are primitive and incomplete cells in में कुछ भी नहीं होता है बिलकुल simple बिलकुल सहह है और they have less developed, यह कम developed होती है, nucleus होता नहीं होता इनमें, nucleus की membranes नहीं होती है, जैसे bacteria example, prokeratic cells का example क्या है, bacteria अगर मैं heucaratic cells की बाग के रहूंँ, वेल डवलप बहुत अच्छी से डवलप होती देगो इसके कंपरिजिए में सेल कितनी कॉंप्लेक्स और सब पुछ है इसमें माइट्रो कॉंडिया लाइसोस हो में साइट्रो प्लाजम है हाना सेल मेंब्रेंस है नूक्लियस है नूक्लियस में भी सारे और्गनल्स है अचरेबर बने हैं और जो बैक्तरिया हो किसे होते ह comprend comes के बने होते हैं अप यह functions के according अपने आपको बना लेती है अपनी shape और size को जैसे नरू सेल है वो longed cell है देखो इसकी shape देखो कैसे है बिलकुल लंबी cell है ठीक है branch होती है ठीक है colloidal होती है spinal shape होती है round shape होती है cubicle shape होती है देखो तो इस तरह से cell की different different shape shape और उनके size होती है यह उनके functions पर depend करती है और उसके according क्या अपनी बना लेती है अब cell की size इससे बहुत सारी questions आता है बहुत सारी questions किसा cell की size क्या है shape तो हमने पढ़ ली देखो cell की जो size है वो variable करती है type of organism बार जैसे मैं यह कहूं कि cell की जो size है actual में हम कुछ cell को माइक्रोस्कोप से देख सकता है उनको देख ही नहीं सकता है और कुछ को next eye से भी देख सकता है अब दोनों चीज़ों को पढ़ेंगे आना जैसे actual में 0.0 से लेकर 18 cm तक होती है माइक्रोंटर से लेकर cm तक होती है जैसे अगर मैं यह बात करो यह कहूं कि जो multi cellulol organism है अब समझे है जैसे मैं multi cellulol का नाम दे रहा हूं सारा दिमाग में रहा है plants और इनकी organism कि कितनी होती है 20 से 30 होती है अब हम बात करते हैं कुछ mcqs को सीधा डायक्ट नाते है और आज मैं आपको mcq भी करवाने वाला हूं जैसे largest cell ostrich अगर कोई पूछे कि largest cell कोंसी है तो ostrich सुत्र मुर्ग का जो अंड़ा है वो क्या है largest cell कोई इसको माइक्रो प्लाजमी कहते है और यह क्या है जिरो पॉइंट माइक्रो मिटर के होती हुए human का एग जिरो पॉइंट माइक्रो एमम का होता है हा ना तो इससे लोंगेस्ट लार्जेस्ट और स्मॉलेस्ट सेल के questions आपको बता दिये यह एक्जाम में question बहुत बार कुछे जाते हैं अब मैं आपको एक शीज़ पढ़ा को सबसे हैं कुछ MCQ को करने वाले हैं और आप सबको confirm हर एक सवाल का जवाब comment box में देना है सतारे मैंने पढ़ा दियें बस आपको मेरे साथ practice करनी है एक्जाम में बिलकुल basic से लेकर चल रहा हूँ जब हम लोग three to four या five parts में complete कर रहे होंगे पूरे cell को यह मसोतना कि बाद में पढ़ देंगे बाद में एक्जाम आगी बाद में कितनी subject को पढ़ोगे biology पढ़ोगे physics physics, chemistry, physics, biology, history, geography, politics, strategy, current affairs, math, reasoning, English, king-in चीज़ों को cover करोगे अगर आपको अच्छा लग रहा है तो continue physics को देखें और हारे questions को जबाब दीचें और जितना tough question भी बनता जाएगा वो भी हम लोग बनाते लेंगे तो आज की session में था the first person to observe a cell under microscopic सबसे पहले किसने microscope को cell में देखा cell को देखा microscope में तो वो थे Robert Hooke Robert Hooke father of cytology next question कहा है तो cell theory was पर ना हो हना तो cell theory किसे ने दी दो scientist थे slide and and swan ने दी अगर cell theory की बात करते है root of virtue अगर option में होगा तो भी हम slider and swan को क्योंगी सबसे पहले theory को उससे थोड़ा explain करके बता आया बता तो उन्हों दी लेकि थोड़ा clear नहीं कर पाये थे उसके बाद root of virtue आये और उन्होंने cell theory को थोड़ा और explain करके बताया लेकिन सबसे पहले कुन है यही है slider and swan the word cell was point by तो कौन थे Robert hook नहीं cell word की सबसे पहले बात की थी nucleus इसके बारे में बात नहीं की थी यह आपके लिए है यह नया question है वैसे अब nucleus को जब मैं आगे पढ़ाऊंगा तो पूरा detail में बताऊंगा nucleus को Robert hook, Robert brown, virgin या नहीं इन्होंने किसे नहीं की थी यह word nucleus आया ही नहीं हमारी आज की session में सबसे पहले मैं आपको दाओ रॉबर्ट ब्राउन नहीं nucleus पो discover किया था smallest cell देखो ppl o ppl o अभी हमने बात की थी 0.1 यह size बताई थी मैंने आपको shape और size की पारे मैं आज बात की सबसे smallest की बात की सबसे longest nerve cell है सबसे largest ostrich egg है ठीक है बिलकुँ सही है which of the following is the longest cell तो longest cell को उन्सी थी longest nerve cell नर्व cell को क्या बोला है हमने longest cell बोला है which one of the following is an example of prokaryotic cell देखो prokaryotic cell का example क्या है prokaryotic और eukaryotic की बात की थी प्रो यानि जिन में nucleus नहीं है primitive time की बात कर रहे हैं बहुत बहुत डवलप नहीं होती है लेकिंगे eukaryotic true nucleus है developed होती है सारे और्गनल डवलप होते है ठीक है उन्हें nucleus भी होता है तो जो prokaryotic का example है bacteria eukaryotic के example क्या है plants or animals अगर हम बात करें what is cytology देखो cytology का मतलब क्या है who coin termed protoplasm protoplasm की बात करते हैं देखो आज मैंने आपको बताया कि protoplasm जो वर्ड था वो किसने coin क्या था वो आपको बताना है क्या में क्यों था पूरकिंजे क्योंकि robert hook ने तो cell की बात की थी ठीक है किसी भी living organism की functional unit है उसकी structural unit है उसकी heredity unit है तो all of the above क्या है इसका right option है कल के session में हम लोग procurity को और eukurity के difference को समझेंगे पिस जो organization है जैसे nucleus है उसको पूरा detail में समझेंगे सारे mitochondria साड़ी endoplasmy reticulum है ठीक है और साड़ी चीजों को वहां ट्राइब और समसुन सबको discuss करेंगा अगर session पसंद आ रहा तो वीडियो को like करें और अपने दोस्तों को जरू बताएं पूरा वीडियो जहां से देखें और अगर आप response करेंगे तो daily basis पर मैं आपको ऐसे ही one-to-one करके explain करता रहूंगा और पूरी biology को बहुत से deep में पढ़ने वाले हैं thank you everyone bye bye take care